दोस्तो सब्क्राइब कीजिए तहल का न्यूज सेवन को और प्रेस कीजिए इस घंटे को ताके आप देख सकें बहतरीन वीडियोज वो न्यूज सब से पहले एक बार मराठा सेनाए टीपू सुल्टान पर आक्रमन करने श्री रंग पत्नम गई मराठा सेनाए कौन से धर्म की हिंदू टीपू सुल्टान मुसल्मान अब यह सेनाए गई दोनों में लड़ाई हुई और यह लड़ाई बिना हार जीत के फैसले के समाप्थ हो गई यह बिना हार जीत के फैसले के समाप्थ होने को क्रिकेट में कह कहते हैं टाय होना यह ड्रा लड़ाई ड्रा हो गई, मराठा सेना ये वापस आ रही, बड़ी गुस्से में हैं कि हम आये तो थे टीपू सुल्तान को हराने, टीपू सुल्तान को हमारा नहीं पाए, तो आते हाते उन्होंने टीपू सुल्तान के राज्य का श्री रंग पट्नम का मंदिर तोड़ दिया, टीपू सुल्तान ने उसकी मरम्मत कराई, मैं बड़ा परिशान हूँ, मराठा सेना उने हिंदू मंदिर क्यों थोड़ा, हिंदू धर्म का अपमान करने के लिए या टीपू सुल्तान का अपमान करने के लिए, और टीपू सुल्तान ने मंदिर की रिपेर क्यों कराई, हिं जिन लोगों का भी दिली शहर है, अपनी राजधानी में एक और रोड का नाम बदलने के कोशिश हो रही है, कौन सा है वो, अकबर, बोले अकबर, मुस्लिम, और हमारे महाराना पृताप, हिंदू, बहुत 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 बहुत, तो उस बहुत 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 दिना चाहिए अक्बर अपना नहीं है वो तो उद्धेशी है अब ये देशी विदेशी की परीभाशा क्या होती है क्या नहीं अपन देखेंगे तो यहां आपन चलते हैं एक तरफ अक्बर हैuproscop प्रताप और अकबर और राना प्रताप की लड़ाई हुई थी हल्दी घाटी के मैदान में एक तरफ किसकी फाज है अकबर की एक तरफ राना प्रताप की आप देखेंगे आप हैरान हो जाएंगे अकबर की फाज में अकबर खुद नहीं है अकबर के बने कोन है राजा मान सि और राजामान सिंग के असिस्टेंट जनरल जो हैं वो बड़े प्यारे व्यक्ति हैं कि उनके नाम पे बहुत अच्छी दो हिंदी फिल्में बनी हुई है शहजादा सलीन मुगले अगमौर अनार कली राजामान सिंग कौन थे अक्बर के प्रधान सेनपती सेनपती नहीं हलो स और शहजादा सलीन उनके असिस्टेंट ये अक्बर की फौज हो गई और राना प्रताप की फौज में उनके जो सबसे बड़े विश्वस्त थे उनका नाम था हकीम खानसूर दोनों तरफ हिंदू दोनों तरफ मुसल्मान तो ये हिंदू मुसल्मान की लड़ाई है या दो क्या फिलोसफी चल रही इपनी सरल चीजें हैं और ये लोग समझने से इंकार कर रहे हैं और यहीं प्रधान मंत्री जी का नाम आया तो थोड़ा और बता दूं बुरा मत मानिये का उनको बताना मत मेरे बार भी खैर अपने प्रधान मंत्री जी आये बंबई हमारे तक कि हमारा वड़ा पाओ जो है ना उसको भी हमने नाम शिव वड़ा पाओ कर दिया तब से वो ज्यादा स्वाधिष्ट हो गया आपको खिलाओंगा कर दिया एक यह उनको वोट लेने थे तो बोले शिवा जी महाराज इतने महान थे कि उन्होंने औरंग जेब का खजाना लूतने के लिए सूरत पर आकरमन किया मैं हिरान हो गया मैं फिर से हिस्टिव हूँ मैं देखा औरंग जेब का खजाना दिल्ली में था के सूरत में था अब शिवा जी महाराज जो हमारे थे उनकी फाज एक बार सूरत पर आकरमन करने जा रही थी तो आपको मैंने बताया क हैंकि प्रधार मंतर चिस को ओल्टा मता रहे तो जब यह फौज सूरत पर आकरमन करने जा रही थी तो शवीवजी महाराज ने अपनी फौज को तीन इंस्ट्रॉक्शन्स निर्देश दिये ये इंस्ट्रक्शन क्या थे पहला इंस्ट्रक्शन था देखो भई आप जा रहे हो रास्ते में हजरत बाबा की दरगा है हजरत बाबा की दरगा को कोई नुकसान नहीं पहुचना चाहिए उसके उलट मेरी और से हजरत बाबा को ये भेट गिफ्ट दे दे नमबर दो, इसी सूरत में फादर एंब्रोस पिंटो का एक आश्रम है, फादर एंब्रोस पिंटो के आश्रम को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, नमबर तीन, जब आप लूट मार कर रहे हों, अगर आपके हाथ पे किसी दूसरे धर्म के मानने वाले की पवित्र पुस्तक अगर दूसरे धर्मे के मानने वाले की पवित्र पुस्तक आ गई, तो उसका अपमान मत करो, पूरे आदर के साथ उसको उस धर्म के मानने वाले को दे दीजिए, तो यह हमारे शिवाजी महराज, और यही शिवाजी महराज जिनको आज हिंदु धर्म के नाम तो उच्छाल तो धर्म सल क्यों तोड़े गए धर्म के लिए या सत्ता संपत्ति के लिए राजाओं में जगड़े क्यों होते थे धर्म के लिए सत्ता संपत्ति के लिए ये कितनी बेसिक बात है पर इसके ओपर हमारा कंफ्यूजन कितना होता है इसको आप देखिए और जैसे मैंने शिवा का एक बड़ा राजा था वास्ता में बैस सुल्टान भारत का एक ही राजा है जो अंग्रेजों के खिलाफ लडाई करते हुए मारा गया। और कोई राजा नहीं मारा गया। क्रांथी तक यह 887पतावन की देखी पर उसने अंग्रेजों के खिलाफ लडाई की नमबर दो टीपू स्ल्तान का जो सचिव था वजीर अलम और जो इसका कमांडर इंचीफ दोनु हिंदू थे तो इसमें हिंदू-मुसल्मान का मामला की हिंदू अच्छे मुसल्मान खराब, मुसल्मान खराब, जो देखने का तरीका है इस से हमारे दिमाग में जहर फ़र जाता है तीसरी बात मैं एक बुशना चाहता हूँ मान लो अब ये हैपोथेटिकल हैपोथेटिकल ये बस सच नहीं है मान लो औरंग जेब ने हिंदूों पे कोई अत्याचार किये तो उसका बदला उसका बदला आज के मुसल्मानों से लेना चाहिए क्या इतिहास की बदला बदला आज ले सकते है क्या चलिए यहाँ पे मज़िदार आपको एक बात बता देता हूँ मैं क्यों कि लोगों से पूछता रहता हूँ एक मीटिंग में गया तो मैंने कहा भई देखो बताओ इतिहास की बातों का बदला आज ले सकते क्या यही औरंग जेब और मुसल्मानों की बात चल रही थी तो एक दोस्त खड़े हो गया चाती को तीरी दिंची बाहर फुलाया बोले इतिवास की बाते को बद्लाऄ ले सकते के हम लेंगे मैं एकदम ढ़र गया मैंने आ इसका क्या जगा वो सकता है तो अचानक मेरे दिमाग में एक बात आई मैंने आपको पता होगा पहले पत्पी के मरने के बाद स्तिरियों को जलाया जाता था किया कहा जाता था सती मैंने का मैंने सुना है कुछ मुसर कुछ औरते साथ में आ रही है और वो बोल रही है हम इतिहास की बात का बदल्ल लेंगे क्या करेंगे हम हम क्या करेंगे हम सता प्रथा चालू करेंगे वो दोस्त की चाती तीन इच बारती ना चार इक अंदर चलिए तैंक यह इतियास इतियास है उससे कुछ सीख रहा है तो अच्छे से सीखो अच्छे से उसको देखो इंसानियत के अधार के देखो अर जैसा मैंन इतियास का सबसे important point ही होना चाहिए, कि लोग उत्पादन कैसे करते थे, लोग कैसे जीते थे, उनका शोशन किस प्रकार से होता था, ये शोशन नहो, एक अच्छा समाज बन सके, इसलिए हमको इतियास को देखना चाहिए. तो मद्य विकिन काल को एक अंदकार का युग करके अंग्रिजो ने में प्रसुत किया, हिंदू राष्ट्रवादी भी वैसा कर रहे है, so this period was also a period of interaction of Hindus and Muslims, Hinduism and Islam and different type of cultures flourished in this period. So this medial period, the first point you must know, that this was not a period of nation state. और नेशनलिजम चालू कब होता है? नेशनलिजम भारत में चालू होता है. अंग्रिजो के आने के बाद. अंग्रिजो के आने के बाद पहली क्या था? नेशन स्टेट था या राजाशाही थी? राजाशाही. तो राजाशाही और उसके पहले जाके देके के कागाथा? तो इस whole debate which is going on today is a totally on the false ground. नेशन स्टेट इस a modern phenomenon.